र्ाज्यसरकार द्वारा एक नेड़े लिया गया है कि आजकल क्योंकि स्कूल्स में पढ़ाई वाटसेफ के माध्यम से या कुछ उँच अजया अन्यासाद्शाद्मों के माध्यम से बच्कों को पढ़ाई की जा रही है तो किताबों को देखकर फैसा लिया गया है कि किताबों की जो दुकाने हैं वो स्वमवार को और वीरवार को खुली रहेंगी ये दुकाने सिर्फ हमारा जो relaxation period है उसी दौरान ये खुली रहेंगी सुबर दस बज़े से लेके एक बज़े था इसेंशल कमोडिटीज की मुवमेंट को देखते हुए जो हमारे ट्रक्स चल रहे हैं उनके रिपैर के दृष्टी से ट्रक रिपैर की जितनी भी हमारे वर्क्शॉपस है उनको खोलने के हमने आदेश दे दिये हैं इसमें संबंधित SDM से वो पर्मीशन लेंगे और SDM उसकी म से ले सकता है साथ ही साथ जो टायर मंक्चर के है इसके लिए भी संबंधित SDM पर्मीशन देंगे कौन सा टायर की दुकान युगा खुली रखनी है और उसका समय क्या होगा यह भी फैस्ता SDM के द्वारा लिया जाएगा लॉक्डाउन और करफ्यू के चंते इस बार जिलामंडी में हमने फैसला लिया है कि जो हमारे पैंशन है जिसमें की ओल्ड एज पैंशन है विकलांग पैंशन है और दूसरी पैंशन है ये सभी पैंशन हम घर द्वार पर लोगों को बित्रित करेंगे इस बार की जो में दे दी गई है, पोस्ट के माध्यम से, पोस्ट डिपार्टमेंट के माध्यम से, डाकिया जो है वो हर घर पर जाकर लोगों को अपनी पेंशन वहाँ पर देगा, यह फैसला इसलिए भी लिया गया है कि सोशल डिस्टंसिंग हमने मैंटेन कर दी है, प्लस जो समय है हमारे जिसमें की लोग बहार निकल सकते हैं, वो सिर्फ तीन घंटे का समय है, इसलिए लोगों को परिशानी ना हो और ज्यादा भीड पराका ना हो, इसलिए घरदवार पे ही पेंशन देने का इस बार का पैसला लिया है, आम तोर पर जो बहुत बुज़र्ग लोग हैं और जो की जो और पर जो चल फिर नी सकते, उनको घरदार पे पेंशन ना के माध़्यम से दी जाती थी, आज भी जो प्ल Agora की पेंशन है पर जरा मंडी में उनको घरदवार पर पैंशन दी जाएगी, इसमें पेंशन पोस तक पहुंच गयी है और पोस के माultural पीर्ण पिसाए हो सभी की पेंशन जो है अपने अपने घरों में उपको घरद्वार पर ही मिल जाएगे